Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे drug and magic remedies act and its rule. ये हमारा यूनिट फोर स्टार्ट हो चुका है। आज यूनिट थर्ड तक हमने jurisprudence ख़त्म कर ली है, ठीक है। आज हम आज हम बात करेंगे drugs and magic remedies. अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट topic है drugs and magic remedies act, ठीक है। क्या होता है भाई ड्रग और Magic Remedies Act क्या होता है, ठीक है। देखिए जैसा कि आपको नाम से पता लग रहा है, ठीक है, कि खैर इससे पहले हम बात करते हैं एडवर्टाइजमेंट की। थोड़ा सा इसमें इस मेन topic को समझने से पहले इसके थोड़ा सा रूपरेखा को हम जान लेते हैं। देखिए आजकल का जो टाइम है आप लोगों का, उसमें क्या है, हर चीज़ का ऐड आने स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है, कि भाई ये वाला फ़ोन ले लो, इसमें ये ये फीचर्स हैं, ठीक है, ये वाला स्पीकर ले लो, है ये वाला कैमरा ले लो, या ये वाली क्रीम ले लो, ये वाला बॉटल ले लो, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं, ये वाला माउस ले लो, है ना, मतलब। और एडवर्टाइजमेंट गजब की कि भाई देखते ही हमारी आंखें जो है चुंदिया जाती हैं। अब बताइए मैंने कैसा वर्ड ले लिया ये, है ना, कि हमको बहुत अच्छा लगने लग जाता है कि ये फ्रिज ले लो भाई, इसमें ये ये फीचर है, ये फ्रिज जो है इंसान को भी ठंडा कर देता है, ठीक है। तो खैर, तो इसके लिए क्या होता है, नई नई कंपनी जो है ऐड निकालते हैं। ऐड कैसे आता है, अखबार के थ्रू आता है, टीवी में आता है, सोशल मीडिया में आता है, ऐसे अलग अलग तरह के ऐड होते हैं और हम उनको देखते हैं, हम उनको हमको अच्छा लगता है और हम उसको ख़रीद लेते हैं। तो एडवर्टाइजमेंट हमने देखा और उससे हमने ख़रीद लिया, ठीक है। आपने सुना होगा ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, मतलब कोई स्पेसिफिक कंपनी है उसका ब्रांड एम्बेसडर है कोई दूसरा, कोई बंदा है, कोई फिल्म स्टार या क्रिकेटर वगैरह, तो मतलब वो उसके बिहाफ पे क्या करेगा, उस प्रोडक्ट को बिकवाएगा, उसका ऐड करेगा, क्योंकि वो पॉपुलर है तो वो ऐड जो है बिकना स्टार्ट हो जाएगा, वो स्पेसिफिक प्रोडक्ट जो है बिकना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर हम नॉर्मल ग्रॉसरीज की बात करें, ठीक है, टीवी, फ्रिज, है ना, स्पीकर, ब्लूटूथ वाला ईयरफोन, है ना, आपका वॉशिंग मशीन हो गया आपका, ठीक है, चेयर, टेबल, कुछ भी हो गया, उसकी बात करें तो वो ठीक है। लेकिन अगर ऐसी ही एडवर्टाइजमेंट ड्रग के नाम पे आने लग गई तो अब बताइए, सोचिए एक बार कि हमने बोल दिया भाई ये पैरासीटामोल जो है, आ, ये वाली जो इस कंपनी की पैरासीटामोल जो है वो इतनी इफेक्टिव है कि बुखार के साथ साथ जो है आपका पीलिया भी ठीक कर देती है, जॉन्डिस ठीक कर देती है, ठीक है, ये आई ड्रॉप ऐसी है आंख में डालो और कान भी ठीक हो जाता है। तो इस तरह से अगर हम बहुत ही बड़ा चढ़ा के एडवर्टाइजमेंट देना स्टार्ट कर दे तो वो हमारी जो आम पब्लिक है, ठीक है, नॉर्मल जो पीपल है उनके लिए क्या है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने लग जाएगी। क्योंकि लोग क्या करते हैं, लोग तो भाई उनको थोड़ा भी पेट दर्द हो वो तो डॉक्टर के पास भी नहीं जाते हैं, वो तो फार्मासिस्ट के पास जाते हैं, फार्मेसी शॉप में जाते हैं, उसी से बोलते हैं भाई मेरे पेट में दर्द होगी, वो कोई पेन किलर दे देता है, ख़त्म। हो सकता है उसको अल्सर की प्रॉब्लम हो, सर में दर्द हो सक हुई है, हो सकता है उसको माइग्रेन हो या हाई लेवल का स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, खत्म, आप डिस्प्रिन लो, खत्म, ठीक है ना। तो इन चीज़ों से बचने के लिए कि फेक एडवर्टाइजमेंट या ऐसी एडवर्टाइजमेंट जो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अब वो कौन-कौन सी डिजीजेज हैं, कौन-कौन सी Drugs हैं, उसके बारे में हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो उन एडवर्टाइजमेंट को रोकने के लिए, ठीक है, जो एक्ट लाया गया वो था आपका magic remedy, drugs and magic remedies act, ठीक है। उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके ऑब्जेक्टिव्स की। ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्य इसके क्या-क्या है। देखिए हिंदी में अगर हम लिखेंगे, हिंदी में भी मैं लिख देता हूं, चलो आज उद्देश्य, ठीक है। अब उद्देश्य क्या है इसके, देखिए पहला उद्देश्य तो इसका यही है कि ऐसे ड्रग रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट जो पब्लिक को क्या कर रही है, मिसलीड कर रही है, क्या कर रही है, मिसलीड, किसको, पब्लिक को। कौन सी पब्लिक, जो आम पब्लिक है, ठीक है। ऐसे ड्रग रिलेटेड, ड्रग रिलेटेड जो है एडवर्टाइजमेंट, ठीक है, तो उनको आपने रोकना है, उनको कंट्रोल करना है। और ऐसे एडवर्टाइजमेंट जो मैजिक रेमेडी को भी प्रोत्साहित कर रहे हैं। मैजिक रेमेडी क्या होती है कि कोई हम भैया ऐसा है, ये आपका कवच है, कोई कवच दे दिया आपको और बोल दिया कि इस कवच में रोज़ सुबह उठ के चावल फेंकना है, पानी डालना है और भगवान का नाम लेना है, आंख बंद करनी है और आपका जो है, अ, आपको अल्सर है वो ठीक हो जाएगा, आपको एच आई वी एड्स भी ठीक हो जाएगा, आपको कैंसर भी ठीक हो जाएगा, ये चीज़ें हैं। या कोई कवच है भाई, ये किसी, अब मैं स्पेसिफिक रिलीजन का नाम नहीं लूँगा, ठीक है ना, ये हर रिलीजन में होता है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक ही रिलीजन में होता है, ये सभी रिलीजन में होता है। कोई कवच है, ये कोई ताबीज़ है, या कोई पानी फेंक रहा है, कुछ भी है एक्स वाई जी, है ना। तो ये सब क्या है, ये मैजिक रेमेडीज़ में आते हैं, ठीक है। तो साइंस इन चीज़ों को नहीं मानती, साइंस नहीं मानती इस चीज़ को कि कोई कवच पढ़ने से या कोई मंत्र पढ़ने से या कोई घर में जो है किसी की फ़ोटो लगा देने से आपकी कोई स्पेसिफिक डिजीज़ दूर हो जाएगी, ऐसा नहीं होता, ठीक है। हम साइंस के स्टूडेंट हैं ना, तो हम साइंस के हिसाब से चलेंगे तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बहुत आप लोगों की फैमिली में भी इन चीज़ों को माना जाता होगा, वो ठीक है अपनी जगह पे, ठीक है, बिलीव अपनी जगह पे ठीक है। लेकिन हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, हम मेन अभी क्या पढ़ रहे हैं, हम अभी साइंस पढ़ रहे हैं, तो साइंस के अकॉर्डिंग इसको नहीं माना जा सकता, ये गलत है, ठीक है। तो ये सब जो है बैन है, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसा करते हुए पकड़े गए तो आपको जेल हो सकती है, ठीक है। अब वो कौन-कौन सी डिजीजेज हैं वो हम पढ़ेंगे, उससे पहले हम अपने दूसरे topic पे आते हैं जो हम हमेशा पढ़ते थे। ऑब्जेक्टिव के बाद हम क्या पढ़ते थे बताओ भाई, जल्दी जोर से बताओ। हम पढ़ते थे डेफिनेशन। अब देखिए डेफिनेशन, ठीक है, कुछ डेफिनेशंस देखेंगे हम। जैसे पहला हम डेफिनेशन जो हम देखेंगे, हम बात करेंगे एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। एडवर्टाइजमेंट, मैं एडवर्टाइजमेंट की स्पेलिंग गलत भी लिख सकता हूँ, फिर मेरे को लोग मैसेज करते हैं कि भाई तुम्हें ये भी नहीं आता, इसलिए मैं इसको ऐड लिख दे रहा हूँ, ठीक है। खैर, एडवर्टाइजमेंट क्या होता है, ये कुछ भी हो जिससे किसी चीज़ की पब्लिसिटी हो रही है, ठीक है। जैसे कोई अखबार में इश्तिहार निकला, इश्तिहार बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, या कोई वर्बली हो रहा है, ठीक है, या आपने कहीं पर लिखा, कहीं पर पढ़ा, कहीं पर सुना, कुछ भी जिससे किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट का क्या हो रहा है, पब्लिसिटी हो रही है, उसका प्रचार हो रहा है, उसे हम बोलेंगे एडवर्टाइजमेंट, एड। दूसरी डेफिनेशन है drug, drug and magic remedy है ना। तो ड्रग क्या होता है भाई आपका, ड्रग मतलब ऐसा कोई सब्सटेंस जो हमारी इंटरनल या एक्सटर्नल प्रॉब्लम को ठीक करता है, ठीक है, डिजीज को क्योर करता है या उसे कम करता है, उसे हम बोलते हैं ड्रग। ये तो मैं शॉर्ट में डेफिनेशन बता रहा हूँ, बाकी मैंने नोट्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, उसमें आपको प्रॉपर पूरा सब कुछ मिल जाएगा। उसके बाद ड्रग हमने पढ़ लिया, अब है मैजिक रेमेडी, ठीक है, मैजिक रेमेडीज। अब देखिए मैजिक रेमेडीज क्या होता है, मैजिक मतलब जादू और रेमेडीज मतलब नुस्खे। देखिए नुस्खे, जादुई नुस्खे, अब बताइए जादुई नुस्खे मतलब कि इसमें आगे आपका कोई तरह का तिलिस्म है, मंत्र है, कवच है, और कोई ऐसा क्लेम जिससे आप बोलें कि आप कोई ऐसी डिजीज को ठीक कर सकते हैं, ठीक है, जो नहीं ठीक हो सकती, किसमें, ह्यूमन में या एनिमल में, किसी में भी, ठीक है। अगर आप किसी का फेक मतलब दावा करते हैं, ठीक है ना, तो उस वो उन्हें क्या बोलते हैं, मैजिक रेमेडीज, ठीक है, वो आ गए आपकी मैजिक रेमेडीज। अब देखिए ये तो हमने डेफिनेशन पढ़ दी, इसमें और भी बहुत सारी डेफिनेशन है, लेकिन हम मेन मेन डेफिनेशन ही पढ़ते हैं हर बार। अब हम मेन टॉपिक्स पे आते हैं, ठीक है। इसमें पहला जो टॉपिक है आपका वो ये है कि आपका प्रोहिबिटेड एडवर्टाइजमेंट कौन कौन से हैं, ठीक है, प्रोहिबिटेड एडवर्टीजमेंट, अरे यार वाह, बहुत बहुत ही बढ़िया बेहतरीन सही स्पेलिंग लिखी है मैंने, ठीक है, एडवर्टीजमेंट, ठीक है। तो अब इसमें ध्यान से समझिएगा इसको, प्रोहिबिटेड एडवर्टीजमेंट मतलब ऐसे ऐड जो क्या है प्रोहिबिटेड है, मतलब बैन है, उनको आप नहीं चला सकते। उसमें क्या क्या है देखिए, पहला, अब ये चीजें ध्यान रखना, पहला है मिसकैरेज और prevention of contraceptive in womens, ठीक है। मान लो किसी महिला है, ठीक है, उनकी शादी हो चुकी है और उनका मिसकैरेज हो रहा है, बार बार गर्भपात हो रहा है हिंदी में अगर बोलूँ तो, और आप किसी चीज़ का दावा करते हैं कि भाई आपका, आपने कोई ऐड चलाया, उस ऐड में क्या है कि भाई आप इसको खा लीजिए या इसको ये कवच पढ़ लीजिए, आपका मिसकैरेज होना बंद हो जाएगा, ऐसे अगर आप बोल रहे हैं तो उस, उसका मतलब क्या है कि आप गलत कर रहे हैं, वो चीज़ बैन है। दूसरा है कॉन्ट्रासेप्टिव, ठीक है। अब कॉन्ट्रासेप्टिव में क्या है आपका, आप बोलें कि भैया इस ड्रग को आप ले लीजिए या इस कवच को आप पढ़ लीजिए और तो आपका बच्चा नहीं होगा, है ना। आपको अगर कॉन्ट्रासेप्टिव लेने हैं, ठीक है, आपको कोई भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप सीधे सीधे इस कवच को पढ़ लीजिए और आप इस मंत्र को पढ़ लीजिए, तो ये ऐसा नहीं होता है। दूसरा क्या है आपका menstrual disorder in women, womens में पीरियड से रिलेटेड, मासिक धर्म हिंदी में, अब बताइए मेरे को हिंदी में भी पता है, ठीक है, माहवारी भी बोलते हैं, उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है कि भैया किसी को अनियमित मासिक धर्म आते हैं या उनका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, एमसी है, कुछ भी आप बोल सकते हो, पीरियड्स हैं उनके, वो क्या हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिले हो रहे हैं या बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है, महीने महीनों तक पीरियड्स रहते हैं या महीनों महीनों तक पीरियड्स ही नहीं रहते, तो उनको कुछ प्रॉब्लम है हार्मोनल या जो भी रीज़न है, आप बोलें कि भाई ये कवच पढ़ लीजिए, ये तिलिस्म है मेरा, ये ताबीज़ पहन लीजिए, आपको पीरियड आने स्टार्ट हो जाएंगे। अगर ऐसा आपने कुछ ऐड चलाया है तो वो भी क्या है, गलत है। उसके अलावा improvement of the capacity of human being for sexual pleasure, sexual pleasure बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेजर है, ठीक है ना। <clears throat> भैया आपकी सेक्सुअल, आपका सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ जाएगा, आप इस जो है क्या बोलते हैं, रोज़ सुबह सुबह ये मंत्र पढ़िए, आप सुबह उठ के नहा धो के बढ़िया, ठीक है, ये ताबीज़ पहन लीजिए, आपका सेक्सुअल प्लेजर एकदम, मतलब आपका सेक्सुअल स्टेमिना ऐसा बढ़ जाएगा कि सरर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये भी आप नहीं कर सकते, इससे रिलेटेड ऐड भी आप नहीं चला सकते। क्या क्या मैंने बोला, पहले मैं इसको लिख लेता हूँ। पहले मैंने बोला मिसकैरेज, ठीक है, मिस मिसकैरेज की स्पेलिंग भी मेरे को सही आती है, गुड, मिसकैरेज हो गया, ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल हो गया, सेक्सुअल प्लेजर हो गया, सेक्सुअल प्लेजर हो गया, ठीक है। और उसके अलावा ऐसी डिजीज, ध्यान से समझिएगा, ऐसी डिजीज जो स्केड्यूल जे के अंदर आती है, जो स्केड्यूल जे के अंदर, स्केड्यूल जे के अंदर कौन कौन सी डिजीजेज आती हैं उसकी लिस्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, ठीक है। स्केड्यूल जी के, जे के अंदर, J for jug, G, G for girl वाला नहीं, जे फॉर जे की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो स्केड्यूल जी के अंदर ऐसी Drugs आती हैं जिनका क्योर बहुत नामुमकिन है, नेक्स्ट इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, तो उसके लिए आप कोई मैजिक रेमेडी का ऐड नहीं चला सकते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब ऐसे एडवर्टाइजमेंट जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फॉल्स इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है, फॉल्स इंप्रेशन दे रहे हैं। कोई ड्रग है, मान लो ये कोई ड्रग है, ठीक है, और आपने बोला कि ये भैया ऐसी ड्रग है कि ये ड्रग तो बिल्कुल इस, ये सिर्फ यही ड्रग लो आप ज़िंदगी में आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी। अब देखिए, ठीक है ना, उस पर फैक्ट हो, सॉरी अगर उस पर फैक्ट है तो that is a different thing. जैसे फॉर एग्जांपल आयुर्वेदा में एक ड्रग आती है, उसे बोलते हैं त्रिफला। आंवला, हरड़ और बहेड़ा, इन तीन फलों को मिलके बनता है, उसे बोलते हैं त्रिफला। ऐसा अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा, देखो आयुर्वेदा में जो ट्रीटमेंट होता है वात पित्त कफ के हिसाब से होता है। तो बहेड़ा is the only drug, sorry triphala is the only drug, ठीक है, जो वात पित्त कफ तीनों को कंट्रोल करती है। उसके पीछे पूरा साइंस है कि आंवला की प्रकृति कैसी होती है, नेचर कैसा होता है, बह, बह, बहेड़ा का कैसा होता है, हरड़ का कैसा होता है, उसके हिसाब से पूरा जज करके हमने पूरा प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है उस चीज़ का। तो हम बताते हैं कि जो अगर आप त्रिफला ले रहे हो तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन आप बोलो कि ये फलां ड्रग है और इस ड्रग में आपने कुछ बताया नहीं कि क्या करती है, बस ये बोला कि इसको खाओ और आपको कोई ज़िंदगी में कोई बीमारी नहीं होगी, तो आप क्या कर रहे हो, इस ड्रग के बारे में फॉल्स इन्फॉर्मेशन फैला रहे हो बिना किसी पुख्ता सबूत के, जानकारी के, प्रूफ के, कुछ नहीं, ऐसे ही। तो जो फॉल्स क्लेम आप कर रहे हो वो क्या है, वो उसके रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट भी आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ ऐसे एडवर्टीजमेंट होते हैं आपके जो एग्जेम्प्टेड हैं। एग्जेम्प्टेड मतलब जिनको छूट दी गई है, ठीक है, ठीक है, एग्जेम्प्टेड, एग्जेम एग्जेम्प्टेड, ठीक है, जिनको आप छूट दी गई है, ठीक है। अब ऐसे क्या क्या चीजें हैं, जैसे अगर कोई practitioner, registered medicinal practitioner, registered medicinal practitioner कोई ऐड चला रहा है, मतलब कोई पोस्टर लगाया है उसमें कि फलां जगह पर जो है आँखों का कैंप चला है, फलां जगह पर क्या हो रहा है, कान का, कान की जांच हो रही है, निःशुल्क की जांच हो रही है, कुछ भी ऐसा कुछ कैंपेन चला रहे हैं, तो वो आप उसको वो एक्सेप्टेड है। क्यों? क्योंकि वो तो नॉर्मल है ना, वो तो नॉर्मल इन्फॉर्मेशन दे रहा है, वो कोई तिलिस्म या कोई जादू टोना या कोई कवच वगैरह के बारे में नहीं बता रहा है, ठीक है। उसके अलावा जैसे आपने कोई बुक वगैरह पब्लिश करी, ठीक है, वो आप कर सकते हो, उसका ऐड आप कर सकते हो कि भाई हमने ये बुक निकाली, इसमें इतने सारे जो है रिसर्च पेपर्स वगैरह हैं, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ें आप जो है कर सकते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों के अब है इसमें पेनल्टीज, ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज। देखिए दो चीज़ें हैं, वो मैंने वैसे पूरा इसमें दे रखा है नीचे नोट्स में, ठीक है, पेनल्टी वगैरह। उसमें बस यह है कि अगर कोई बंदा, जैसे मान लो कोई ऑफिस है, फॉर एग्जांपल ये आपका ऑफिस है, मान लो, ठीक है, और इस ऑफिस में जो है पचास लोग काम करते हैं और यहाँ से जो है फॉल्स इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, ठीक है, मिसलीड किया जा रहा है किसको, पब्लिक को। तो अगर ये पकड़ में आ गया तो इसमें कौन दोषी होगा, ये पचास के पचास लोग दोषी होंगे। ऐसा नहीं कि इसका कोई मालिक ही दोषी होगा, ठीक है, एक कोई स्पेसिफिक पर्सन ही दोषी होगा, ऐसा नहीं है। इसमें जितने भी लोग काम करते हैं सभी दोषी पाए जाएंगे, सभी के खिलाफ कार्रवाई होगी, ठीक है। ये तो इसकी पेनल्टी है, ये ऑफेंस और इसकी पेनल्टी है। उसके अलावा स्केड्यूल जे में जितनी भी Drugs आएंगी उनके खिलाफ अगर किसी ने किसी भी तरह की मैजिक रेमेडी देने की कोशिश करी या फॉल्स इंफॉर्मेशन फैलाने की कोशिश करी, अब स्केड्यूल जी में कौन कौन से आते हैं, जैसे मैं कुछ नाम ले लेता हूँ, जैसे आपका एड्स हो गया, अस्थमा हो गया, ठीक है, <clears throat> blood poisoning हो गया आपका, कैंसर हो गया आपका, कैटरेक्ट हो गया आपका, डायबिटीज़ हो गया आपका, ठीक है, और मतलब बहुत सारे हैं, ये जे के अलावा भी बहुत सारे हैं, ठीक है, जैसे आपका गैंग्रीन हो गया, ग्लूकोमा हो गया, और ब्लड प्रेशर हो गया, हाई और लो ब्लड प्रेशर हो गया आपका, ठीक है, लेप्रोसी हो गया आपका, ठीक है, सेक्सुअल इम्पोटेंसी हो गया, नपुंसकता जिसको बोलते हैं, ठीक है, सिफिलिस वगैरह हो गया आपका, गोनोरिया हो गया आपका, ठीक है, ये सब कुछ जो है <clears throat> इनके बारे में आप अगर कोई भी रेमेडी, मैजिक रेमेडी दे रहे हो तो वो गलत है, वो आप नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि उसका आपके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है, ठीक है। तो इतना है मैजिक रेमेडी में, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, सब जगह एक ही बात डाल देनी है आपको कि भाई आप ये मैजिक रेमेडी वाली बात याद रखना, और ये आप याद रखना कि हम जो है फॉल्स इन्फॉर्मेशन नहीं फैला सकते, बिना पुख्ता सबूत के हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.